तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन। कह रहा है prove that sine inverse root x upon root x plus a बराबर tan inverse root x by a होता है, ये आपको प्रूव करना है। तो सबसे पहले कैसे लिखते हैं, तो सबसे पहले लिखते हैं गिवन, क्या हमारा दिया गया है। तो क्या दिया गया है, एल एच एस बराबर, या तो एल एच एस मान के कीजिए या फिर ऐसे ही लेट करके मान लीजिए उसको थीटा और उसके बराबर प्रूफ कर दीजिए, दोनों तरीका से आप कर सकते हैं। यहाँ पे एल एच एस में क्या है, sine inverse root x upon root x plus a, ये हमारा एल एच एस में दिया हुआ है। तो हम यहाँ पे मानेंगे नाउ लेट, या फिर डायरेक्ट लिखो let sine inverse root x upon root x plus a बराबर थीटा मान लेते हैं, ठीक है। अगर ये मानेंगे तो हमको आपको पता होगा कि साइन थीटा बराबर क्या हो जाएगा, root x upon root x plus a, यही हो जाएगा। तो आपको पता है साइन थीटा बराबर होता है पी बाई एच, तो ये हमारा क्या है, पी है, ये हमारा क्या होता है, एच होता है। तो हमको यहाँ से क्या निकालना है, बी निकालना, और बी कैसे निकालते हैं, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, theorem क्या कहता है पाइथागोरस थ्योरम, अगर पी और एच दिया हुआ है तो बी निकालने के लिए हम क्या करते हैं, तो under root h square minus p square, यही करते हैं। तो देखो ना एच क्या है, एच का वैल्यू पुट करो, तो एच का वैल्यू है रूट एक्स प्लस ए का स्क्वायर माइनस पी क्या है, रूट एक्स इसका स्क्वायर। तो देखो स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे भी कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा बचेगा x plus a minus x, x x भी कैंसिल, तो बचेगा रूट ए, इसलिए हमारा क्या आ जाएगा, बी बराबर रूट आ जाएगा ए। हमको टेन में प्रूफ करना है आर एच एस में, तो आप लिखेंगे इसीलिए टेन थीटा बराबर हम क्या जानते हैं, टेन थीटा क्या होता है, पी बाई बी होता है। तो पी क्या है, पी हमारा था रूट एक्स और बी क्या आया, रूट ए आया, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं एक साथ रूट एक्स बाई ए, वही चीज लिखो बस ऐसे लिख दिया। तो टेन थीटा बराबर इतना, यानी कि थीटा बराबर कितना है, tan inverse root x by a. देखो ना ऊपर में माने थे कि इतना बराबर थीटा और नीचे में आ गया थीटा बराबर इतना। तो देखो आपको पता है जब x बराबर बाई आ जाए और बाई बराबर जेड आ जाए तो हम कह सकते हैं कि x बराबर जेड होगा, है ना। तो उसी तरह से साइन इनवर्स x बराबर थीटा और थीटा बराबर इतना है, यानी कि साइन इनवर्स इतना बराबर ये हो जाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे लिख सकते हैं थीटा की जगह क्या लिख सकते हैं, sine inverse root x upon root x plus a बराबर tan inverse root x plus a हो गया। तो हमारा आर एच एस यही आ गया। तो आप यहाँ पे ये लाइन नहीं लिखेंगे और डायरेक्ट यहाँ पे लिख सकते हैं बराबर आर एच एस, प्रूव्ड, ठीक है। अगर L H S R H S नहीं लिखते, अगर आप यहाँ पे एल एच एस और आर एच एस नहीं लिखते तो ऐसे ही हो जाता, दोनों आपस में बराबर लास्ट लाइन में। थीटा बराबर इतना माने थे, थीटा बराबर इतना आ गया, बराबर क्या है आर एच एस। तो आप इसको नोट कर लीजिए। तो देखिए क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन, सॉल्यूशन है I mean proof. Second number question कर रहा है, क्वेश्चन तो दिया हुआ है, सेकंड नंबर का सॉल्यूशन करेंगे। इसमें प्रूफ करना है तो पहले लिखेंगे क्या, गिवन एल एच एस बराबर क्या दिया हुआ है हमारा एल एच एस में, तो एल एच एस में दिया हुआ है tan half sine inverse two x upon one plus x square plus half cos inverse one minus x square upon one plus x square, ये आपको दिया हुआ है। और इसके बराबर क्या आपको लाना है, two x upon one minus x square. तो देखो ना, ये आपका फॉर्मूला है, ये भी आपका क्या है फॉर्मूला है, आपको पता होगा। तो यहाँ पे लगा देंगे फॉर्मूला, इसको तो ऐसे ही लिख देंगे टेन हाफ है तो हाफ। यहाँ पे क्या होता है sine inverse two x upon one plus x square का फॉर्मूला होता है two tan inverse x, two tan inverse x plus यहाँ पे भी हाफ, ये भी होता है टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला, किसका, टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला। तो ये आपकी है ना, तो आप यहाँ पे लिख देंगे राइट साइड में, कॉपी में जो राइट साइड होता है वो चौड़ा कॉपी होता है, तो राइट साइड में आप लिख देंगे since two tan inverse x बराबर टू टेन इनवर्स एक्स बराबर हो जा, जाता है हमारा sine inverse two x upon one plus x square, या तो ये होता है या तो हो जाता है, या तो हो जाता है क्या cos inverse one minus x square upon one plus x square, दोनों में से कोई भी हो सकता है। तो यही दोनों था तो दोनों पुट कर दिए, तो देखो दो से दो कैंसिल, दो से दो कैंसिल, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा tan, tan inverse x plus tan inverse x, यानी कि two tan inverse x, two tan inverse x bracket दे देंगे। यही फॉर्मूला है, क्या है टू टेन इनवर्स एक्स बराबर फॉर्मूला होता है, क्या होता है टेन के टर्म में, since two tan inverse x बराबर, यहाँ टेन के टर्म में इसलिए लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे टेन है, तो टू टेन इनवर्स एक्स बराबर फॉर्मूला होता है tan inverse two x upon one minus x square, ये होता है इसका फॉर्मूला। तो यहाँ पे भरो ना, इसके जगह वो भर दो tan inverse two x upon one minus x square हो गया। देखो ना, आपको पता है टेन, टेन इनवर्स एक्स बराबर क्या होता है, एक्स होता है, तो एक्स पुट कर दो, एक्स क्या है two x upon one minus x square, R H S क्या है यही है ना, तो यही हो गया हमारा बराबर आर एच एस प्रूव्ड। बस इतना ही इजी क्वेश्चन आएगा एग्जाम में भी, बस थोड़ा सा दिमाग लगाना है।
क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, कह रहा है प्रूव दैट उतना बराबर टू बी बाई ए होगा। थ्री नंबर का सॉल्यूशन देखते हैं। गिवन है हमारा एल एच एस बराबर, गिवन है क्या एल एच एस में हमारा एल एच एस बराबर tan pi by four plus half cos inverse A by B plus tan pi by four minus half cos inverse A by B. Question बहुत ईजी है, इसका सॉल्यूशन भी बहुत ईजी है। बस देखने में क्वेश्चन क्या लग रहा है, लेंदी जैसा लग रहा है, लेकिन इसका सॉल्यूशन बहुत ईजी है। देखिए यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमारा टर्म क्या है, थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है ये, तो इसको कुछ मान लेते हैं। तो यहाँ पे अभी ही मान लेंगे, लेट इतना बराबर theta cos inverse A by B बराबर थीटा, ठीक है, याद रखना हम इसको थीटा माने, तो जहां जहां ये है वहां वहां क्या करेंगे, थीटा पुट कर देंगे। तो नाउ क्या हो जाएगा, एल एच एस ही हमारा टेन हो जाएगा पाई बाई फोर प्लस, इसको थीटा मान लिया तो थीटा, चलो ब्रैकेट स्मॉल ब्रैकेट कर दो, प्लस यहाँ पे भी हो जाएगा टेन, यहाँ pi by four minus theta हो जाएगा, हो गया। अब देखो आपको पता है tan A plus B tan A minus B का फॉर्मूला है, तो यहाँ पे यूज कर दो टेन ए प्लस बी वाला फॉर्मूला। तो आपको पता है टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला होता है, पहले राइट साइड में आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो, since tan A plus B का फॉर्मूला होता है, क्या होता है, tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B, ये फॉर्मूला होता है। और यही जब अगर माइनस लगा दे, यहाँ पे अगर माइनस लगा दे तो यहाँ माइनस आ जाएगा और यहाँ प्लस आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों फॉर्मूला हम यूज कर रहे हैं, तो दोनों आप चाहे तो दोनों लिख सकते हैं, यहाँ एक और यहाँ दूसरा माइनस वाला दोनों लिख सकते हैं या फिर वैसे भी लिख सकते हैं। तो चलिए ना देखिए टेन ए प्लस बी लगाते हैं, तो tan A plus tan B upon one minus tan A into tan B, तो tan pi by four into tan theta plus यहाँ पे भी लगाएंगे tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. आगे देखो टेन पाई बाई फोर का वैल्यू होता है वन, कितना होता है वन प्लस टेन थीटा। तो जहां जहां टेन पाई बाई फोर है वहां पे हम वैल्यू पुट कर देंगे वन माइनस, यहाँ वन हो जाएगा तो वन इंटू टेन थीटा तो टेन थीटा हो जाएगा, प्लस यहाँ पे देखो वन माइनस टेन थीटा, अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा वन प्लस टेन थीटा। यहाँ पे हम एलसीएम ले लेंगे, ठीक है। एलसीएम लेने के क्या करेंगे, नीचे सीधा गुना कर देंगे, ठीक है। तो one minus tan theta into one plus tan theta, ऊपर क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, इसको इससे और इसको इससे कर देंगे। तो देखो one plus tan theta into one plus tan theta हो जाएगा, तो वन प्लस टेन थीटा का होल स्क्वायर, यहाँ प्लस है तो प्लस, फिर one minus tan theta into one minus tan theta, तो वन माइनस टेन थीटा का होल स्क्वायर कर देंगे। तो देखो ना यहाँ पे क्या होगा, ऐसे करेंगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर, यहाँ पे भी ए माइनस बी का होल स्क्वायर से ब्रेक करेंगे। तो आप यहाँ पे फॉर्मूला लिखना, अगर नीचे कर रहा है तो दाहिने साइड में, या तो यहीं पे लिख दो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो होता है A square plus B square plus two A B, तो टू टेन थीटा हो जाएगा क्योंकि ए वन है, फिर प्लस है तो प्लस, फिर हो जाएगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो one plus tan square theta minus two tan theta, यही होगा अपॉन यहाँ क्या हो जाएगा A minus B into A plus B होता है A square minus B square. तो यहाँ पे हम तीन तीन फॉर्मूला यूज किए, चाहे तो आप राइट साइड में लिख दो, सिंस ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus B square plus two A B, A minus B का होल स्क्वायर होता है क्या होता है A square plus B square minus two A B, और एक होता है A plus B into A minus B बराबर A square minus B square. ये तीनों फॉर्मूला लगाए और तीनों लिख दिए, ठीक है। तो देखो ना यहाँ पे हमारा कैंसिल हो जाएगा ये और ये, तो यहाँ पे बचेगा देखो वन प्लस वन टू और tan square theta plus tan square theta, यानी कि टू टेन स्क्वायर थीटा, तो two plus two tan square theta upon one minus tan square theta, ये बचा। यहाँ से देखो टू कॉमन हो जाएगा, तो टू कॉमन हो जाएगा, इधर सॉल्व करते हैं, टू क्या हो जाएगा हमारा कॉमन हो जाएगा, तो हो जाएगा हमारा बचेगा one plus tan square theta upon one minus tan square theta. तो एक और फॉर्मूला यहाँ पे लगेगा, आपको पता होगा कॉस टू थीटा बराबर फॉर्मूला होता है, कॉस टू थीटा बराबर फॉर्मूला होता है टेन के टर्म में, तो होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो देखो इसको अगर उल्टा कर दे तो क्या होगा, वही फॉर्मूला आ जाएगा, तो इसी को उल्टा कर देंगे, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं टू टू को ऐसे रहने दो ऐसे, one minus tan square theta upon one plus tan square theta, ऐसे लिख सकते हैं। देखो ये ऊपर चला जाएगा, वापस से वही हो जाएगा, बस इसको फॉर्मूला में लाने के लिए इस तरह से लिखे। तो यहाँ पे ये वाला लाइन यहाँ पे लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे लगाएंगे फॉर्मूला, तो टू अपॉन कॉस, ये हो जाएगा कॉस टू थीटा का फॉर्मूला, कॉस टू थीटा। तो यहाँ पे लिख देंगे सिंस कॉस टू थीटा बराबर ये फॉर्मूला यहाँ पे लाके लिख दीजिएगा, ठीक है। चलिए यहीं पे और बनाते हैं, या फिर यहीं पे बनाइए। थीटा का वैल्यू अब बस पुट कर देना। थीटा का वैल्यू क्या था हमारा, half cos inverse A by B, तो हमारा आ जाएगा two upon cos two, theta का वैल्यू क्या था one by two cos inverse A by B, ये हमारा था। तो अब क्या हो जाएगा, देखो टू से टू क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो हमारा बचेगा टू बाई, देखो कॉस, कॉस इनवर्स एक्स बराबर एक्स होता है, तो two upon A by B, आपको पता है ये बी जाएगा टू के साथ मल्टीप्लाई होगा तो बचेगा टू बी बाई ए, यही हमारा क्या हो गया आर एच एस प्रूफ्ड, ठीक है। यहाँ पे कुछ नहीं था, बस कैलकुलेशन करना था। ये फॉर्मूला यहाँ पे लिख लेंगे, या तो अभी लिख लीजिए। कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, one minus tan square theta upon one plus tan square theta, वही हमारा आर एच एस आ गया। वीडियो कट हो गया, थोड़ा सा ये नहीं आ रहा था, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे फॉर्मूला यूज किए हैं कॉस टू थीटा का, उसके बाद थीटा का वैल्यू यहाँ पे पुट किए हैं half cos inverse A by B यहाँ से, ठीक है, क्योंकि थीटा के बराबर इसके बराबर थीटा माने थे, और फिर इसका वैल्यू जब ये टू से टू कैंसिल हो गया तो आपको पता है कॉस, कॉस इनवर्स एक्स बराबर क्या होता है, एक्स होता है, तो वही एक्स हुआ यानी ए बाई बी हुआ, और फिर ये बी चला गया टू के साथ तो टू बी बाई ए, यही हमारा क्या है आर एच एस है, तो आर एच एस प्रूव्ड हो गया। तो देखिए question number four, question number four में कह रहा है प्रूव कीजिए cosec inverse x plus sec inverse x बराबर होता है पाई बाई टू, ठीक है। तो फोर नंबर क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखें, मान लेंगे, पहले दिया हुआ क्या है गिवन, गिवन क्या है cosec inverse x plus sec inverse x, इसके बराबर तुमको पाई बाई टू लाना है, ठीक है, तो वो तो लेके आना है, ठीक है। तो ये हमारा दिया गया, तो यहाँ पे मानेंगे लेट कॉसेक इनवर्स एक्स, दोनों में से किसी को थीटा आप मान सकते हो, या तो सेक इनवर्स एक्स को थीटा मानो या तो कॉसेक इनवर्स एक्स को थीटा मान लो, ये बराबर थीटा, तो यहाँ से हम कह सकते हैं कॉसेक थीटा बराबर एक्स, कॉसेक थीटा बराबर एक्स, ये हो जाएगा।
ठीक है, तो कॉसेक थीटा बराबर एक्स हो जाएगा। अच्छा, आप जानते हैं कि कॉसेक थीटा बराबर होता है सेक नब्बे माइनस थीटा, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको sec pi by two minus theta is equal to x. Cosec को लिख सकते हैं सेक नाइन्टी माइनस थीटा। अब यहाँ पे देखो ये इधर चला जाएगा तो क्या हो जाएगा, pi by two minus theta is equal to sec inverse x, ऐसे इसको लिख सकते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे हम, थीटा किसको माने थे, कॉसेक इनवर्स एक्स को, तो यहाँ पे पुट कर देंगे pi by two minus cosec inverse x बराबर सेक इनवर्स एक्स। यहाँ पे चाहो तो आप लिख सकते हो सिंस थीटा बराबर कॉसेक इनवर्स एक्स, यहाँ पे भी आप लिख सकते हो कॉसेक थीटा बराबर होता है क्या, sec pi by two minus theta. अब देखो यहाँ पे इसको उधर ले जाओ तो हो जाएगा क्या, pi by two is equal to sec inverse x plus cosec inverse x. तो आ गया ना हमारा सेक इनवर्स एक्स बराबर, sorry sec inverse x plus cosec inverse x बराबर पाई बाई टू। यही हमको क्या करना था, प्रूव करना था। तो ये सब क्वेश्चन अगर आए तो छोड़िएगा नहीं, बहुत ही ईजी होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, कह रहा find the principal value of cosec inverse two, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव गिवन क्या है, कॉसेक इनवर्स टू। चलिए इसमें गिवन नहीं लिखते हैं या फिर लिख भी सकते हैं, आपकी मर्जी। तो यहाँ पे दिया गया क्या है, कॉसेक इनवर्स टू, इसी का हमको क्या निकालना है, प्रिंसिपल वैल्यू। तो आपको पता है कि कॉसेक इनवर्स टू को हम क्या लिख सकते हैं, अगर इसको एक्स मान लो, ठीक है, ऐसे नहीं मानो, कॉसेक इनवर्स टू जो बराबर होता है sine inverse one by two के बराबर होता है, बताए थे कॉसेक इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse one by x. तो यहाँ पे लिख देंगे सिंस कॉसेक इनवर्स एक्स बराबर होता है sine inverse one by x, ये होता है उसी से लिख दिए। तो अब देखो ये साइन इनवर्स है, इसको वन बाई टू को साइन के टर्म में क्या लिख सकते हैं, तो sine pi by six, sine तीस का वैल्यू होता है वन बाई टू। तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कॉसेक इनवर्स टू का प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है, तो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए कॉसेक इनवर्स टू का प्रिंसिपल वैल्यू जो होता है लाई करता है principal value of cosec inverse x का, कहाँ से कहाँ तक लाई करता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू तक, लेकिन इसमें जीरो को छोड़कर जीरो नहीं होता, ठीक है। ये इसका रेंज होता है, क्या होता है, रेंज होता है, ठीक है। इसका मतलब कि प्रिंसिपल वैल्यू यहाँ से यहाँ तक क्या करता है, लाई करता है। तो ये हो गया। तो साइन इनवर्स साइन एक्स बराबर क्या हो जाता है, एक्स हो जाता है। तो साइन इनवर्स एक्स बराबर एक्स, यानी कि हमारा क्या आ जाएगा, पाई बाई सिक्स, यही हमारा क्या हो जाएगा, इसका प्रिंसिपल वैल्यू, रेंज या डोमेन। तो पाई बाई सिक्स ये क्या है, प्रिंसिपल वैल्यू है। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन आए दो नंबर वाले में छोड़ना नहीं है, बस आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा आपको रेंज क्या नहीं याद रखना पड़ेगा, रेंज ये साइन का, कॉस का, टेन का, ये सब का। तो साइन टेन और बताए थे कॉस का रेंज क्या होता है, पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होता है, ठीक है। किसी में जीरो छोड़ देते हैं। और टेन में क्या होता है, स्मॉल ब्रैकेट आ जाता है, और साइन में ये रहता है इतना। तो ये इसका क्या होता है, रेंज होता है। तो यही प्रिंसिपल वैल्यू निकालने के लिए हमको रेंज पता होना चाहिए। तो इसी तरह से एक लाइन में आंसर आ जाएगा, दो लाइन में। तो दो नंबर वाला है तो थोड़ा लिखना पड़ेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, कह रहा है प्रूफ that इतना बराबर जो इतना होता है, ये फॉर्मूला ही आपको क्या करना है, प्रूफ करना है। तो कैसे करेंगे, तो ऐसे क्वेश्चन में सबसे पहले मानेंगे लेट, क्या मानेंगे, टेन इनवर्स एक्स बराबर अल्फा या बीटा कुछ भी मान लीजिए, और टेन, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, टेन इनवर्स एक्स बराबर अल्फा मानेंगे तो एक्स बराबर हो जाएगा टेन अल्फा, और टेन इनवर्स वाई बराबर मानेंगे बीटा, तो हो जाएगा क्या, वाई बराबर टेन बीटा, ठीक है। ये आप मान लिए। अब आपको पता है एक फॉर्मूला आपको पता होगा प्रूफ करने के लिए, देखिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपको एक फॉर्मूला पता होगा क्या, टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर एक फॉर्मूला होता है, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला है ना, उसी से प्रूफ होगा। We know that, we know that, क्या हम जानते हैं कि टेन अल्फा प्लस बीटा जो होता है क्या होता है, tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha into tan beta, ये होता है फॉर्मूला। तो ये फॉर्मूला में देखो टेन अल्फा प्लस बीटा बराबर ये फॉर्मूला होता है, तो इसको तो ऐसे ही रहने दो, टेन अल्फा प्लस बीटा इसको ऐसे ही रहने दो, इसमें चेंज कर देखो टेन अल्फा बराबर क्या है, एक्स है, तो एक्स प्लस टेन बीटा बराबर क्या है, वाई, तो वाई बटा one minus tan alpha x into tan beta y है। अब देखो इसको ऐसे लिख सकते हैं, अल्फा प्लस बीटा बराबर tan inverse X plus y upon one minus x y, है ना। इसको ऐसे लिख सकते हैं अल्फा प्लस बीटा। अब देखो अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू क्या है, तो अल्फा हमारा टेन इनवर्स एक्स है, तो tan inverse x plus beta tan inverse y, तो tan inverse y is equal to tan inverse x plus y upon one minus x y. यही हमारा क्या हो गया प्रूफ। यही आपको क्या करना था, इसके बराबर ये होता है प्रूफ करना था फॉर्मूला, तो इसी तरह से करेंगे।